Hello students, welcome to English classes UP board. बच्चों, आज इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं class 8 के लेसन नंबर 7 veer Abdul Hamid को। veer Abdul Hamid हमारी भारतीय सेना के एक सैनिक थे और इस लेसन में हम जानेंगे कि किस तरह से उन्होंने अपना नाम और अपनी भारतीय सेना का नाम इतिहास में रोशन किया। तो आइए पढ़ते हैं veer Abdul Hamid को।
Lesson 7 veer Abdul Hamid. ये veer Abdul Hamid की फोटो दी गई है और ये इन्हें मिलने वाला मेडल, जो इन्हें मेडल दिया गया वो मेडल है। This is the story of a brave soldier. यह कहानी है एक बहादुर सिपाही की, नेम्ड अब्दुल हामिद, जिनका नाम था Abdul Hamid. He was a company quarter master havildar in Indian Army. भारतीय सेना में यह कंपनी क्वार्टर मास्टर हवलदार के पद पर थे। He was a very brave soldier. यह बहुत बहादुर सिपाही थे। He fought in the 1965 war. यह लड़े 1965 के युद्ध में बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, जो भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था। Abdul Hamid was born in Dhamupur village. Abdul Hamid का जन्म, बॉर्न जन्म हुआ था धामूपुर विलेज, धामूपुर गांव में, ऑफ गाजीपुर डिस्ट्रिक्ट, गाजीपुर डिस्ट्रिक्ट जिले में, इन उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में, ऑन फर्स्ट जुलाई, 1 जुलाई 1933 को, इन अ मुस्लिम फैमिली, एक मुस्लिम परिवार में, टू सकीना बेगम एंड मोहम्मद उस्मान, और इनके माता पिता का नाम था सकीना बेगम, मोहम्मद उस्मान। इनके परिवार में इनका जन्म हुआ। Would you like to know, क्या आप जानना चाहेंगे, how he became the hero, किस प्रकार ये हीरो बने, ऑफ द 1965 वॉर, 1965 के युद्ध में, बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, जो भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था। It was the early morning, बहुत सुबह सुबह, अर्ली मॉर्निंग ऑफ 10 सितंबर, 10 सितंबर 1965 को, India was fighting against, India लड़ रहा था पाकिस्तान के खिलाफ, अ पाकिस्तानी रेजिमेंट, एक पाकिस्तानी रेजिमेंट टुकड़ी, छोटे, एक छोटा सा ग्रुप सिपाहियों का, ऑफ पैटन टैंक, जो पैटन टैंक के साथ थे, वॉज मार्चिंग, आगे बढ़ रहे थे, on the Bhikhiwind Amritsar road. Bhikhiwind एक जगह का नाम है, ये जो लिखा है भिखीविंड, भिखीविंड एक अमृतसर रोड पर जगह का नाम है, in the Khemkaran sector of India, Bharat के खेमकरन सेक्टर में। It had reached a village, और यह टुकड़ी, यह पाकिस्तानी रेजिमेंट पैटन टैंक का पहुंचने वाला था, पहुंच चुका था अ विलेज, एक गांव में, नेम्ड चीमा, जिस गांव का नाम था Cheema. This village was on the Indo Pak border, यह गांव भारत पाकिस्तान के बॉर्डर पर था।
इन दिस सेक्टर, इस क्षेत्र में the battle had been going on since September 6। युद्ध चल रहा था, गोइंग ऑन चल रहा था, सिंस सितंबर 6, 6 सितंबर से। हियर यहाँ Havildar Abdul Hamid and the other soldier of 4 Grenadiers company. यहाँ पर हविलदार अब्दुल हामिद के साथ चार और सैनिक थे जिनका और भी सैनिक थे जिनका नाम था 4 ग्रेनाइडर्स कंपनी। ये कंपनी मतलब इनके ग्रुप का नाम था। Were waiting to face the Pakistani army. वो वेट कर रहे थे, इंतजार कर रहे थे पाकिस्तानी आर्मी का फेस सामना करने के लिए। यहाँ फेस का मतलब चेहरा नहीं है, यहाँ फेस का मीनिंग है सामना करना। पाकिस्तानी सेना का सामना करने का इंतजार कर रहे थे। ब्रेव अब्दुल हामिद, बहादुर Abdul Hamid was sitting in a jeep, एक जीप में बैठे हुए थे। He had a special gun, और उनके पास एक विशेष प्रकार की बंदूक थी। The Patton tank of the Pakistani army, Pakistani army के Patton tanks were not very far from him, उनसे बहुत दूर नहीं थे। He could hit the tanks, वह उन टैंक्स को उड़ा सकते थे। हिट मतलब उन्हें बॉम्ब से मार सकते थे। विद his gun, अपनी बंदूक से। इफ ही वांटेड टू, यदि वह चाहते। He was a good shot, वह एक बहुत अच्छे निशानेबाज थे। But he did not want to waste his shots, लेकिन वह अपने शॉट्स, अपने निशानों को बर्बाद, वेस्ट नहीं करना चाहते थे। He wanted to hit the tanks with each of his shots, वह चाहते थे कि वो अपने एक एक निशाने से उनके एक एक टैंक को उड़ा दें। हिट द टैंक्स, उनके टैंक्स को उड़ा दें, मार गिराएं। The Pakistani tanks were very powerful and dangerous. Pakistani tanks भी बहुत पावरफुल और खतरनाक थे, डेंजरस खतरनाक थे। They were approaching nearer and nearer, वे आगे बढ़ते जा रहे थे। अप्रोचिंग मीन्स आगे बढ़ते जाना, नियरर और नजदीक, एंड नियरर और नजदीक, धीरे धीरे वो और नजदीक आते जा रहे थे। दे वर फायरिंग कंटिन्यूअली, वे लगातार गोलियां चला रहे थे। यहाँ पे फायरिंग का मतलब है गोलियां चलाना। Brave Abdul Hamid march forward, बहादुर अब्दुल हामिद आगे बढ़े, मार्च फॉरवर्ड आगे बढ़ना।
He saw a Pakistani tank. उन्होंने देखा एक पाकिस्तानी टैंक को। He turned his gun and fired a shot. उन्होंने अपनी बंदूक को घुमाया और एक निशाना गोली मारी उनको। फायर्ड अ शॉट, एक निशाना लगाया और गोली चला दी। The tank caught fire, उस टैंक ने आग पकड़ ली। And went up in flames, और उसमें फ्लेम्स लपटें उठने लगी। वेंट अप का मीनिंग है यहाँ उसमें लपटें उठने लगी। All the soldiers of Abdul Hamid company were very happy. Abdul Hamid की कंपनी, कंपनी मीन्स उनकी टुकड़ी, उनका दल, उस उनकी टुकड़ी के सभी लोग बहुत खुश थे। Suddenly he saw another tank. अचानक उन्होंने दूसरा टैंक देखा। He fired a shot again. उन्होंने दोबारा से एक गोली चलाई। And it also burst into flames, और यह भी लपटों में बर्स्ट फूट पड़ा। Four more tanks were seen. चार और टैंक्स देखे गए। Pakistanis wanted to attack Abdul Hamid's company and kill him. Pakistani चाहते थे अटैक अब्दुल हामिद, अब्दुल हामिद पर अटैक करना, आक्रमण करना, उनकी कंपनी पर, उनके समूह पर, एंड किल हिम, और उन्हें मार देना चाहते थे। He was their biggest enemy. वह उनके सबसे बड़े शत्रु थे। They turned the guns to their tank. उन्होंने अपनी बंदूकें उनके टैंक्स की तरफ घुमाई, टुवर्ड्स हिम, उनकी ओर। बिफोर they could fire, लेकिन इससे पहले कि वो फायर कर पाते, पाकिस्तानी लोग अब्दुल हामिद पर हमला कर पाते, Abdul Hamid hit the third tank too. Abdul Hamid ने हिट उड़ा दिया तीसरा टैंक भी। एंड देयर इट वेंट, इसी तरह से चलता रहा। इट हैड कॉट फायर, इसने आग पकड़ ली। Flames were rising high, flames लपटें, राइजिंग हाई अप ऊंची उठ रही थी, इनटू द स्काई आकाश में। बट अलास, लेकिन दुख की बात है, shell of enemy hit his jeep, लेकिन दुख की बात है कि एक बॉम्ब ने उनकी जीप को उड़ा दिया, शत्रु के एक बॉम्ब ने उनकी जीप को उड़ा दिया। The brave hero fell down, यह बहादुर हीरो गिर गया। He was deeply wounded, वह बहुत घायल हो चुके थे। वुंडेड मतलब घायल और डीपली बहुत ज्यादा। Yet he did not lose heart, लेकिन फिर भी उन्होंने अपनी हिम्मत नहीं हारी। He ordered his soldiers, उन्होंने अपने सैनिकों को ऑर्डर दिया, मूव फॉरवर्ड, आगे बढ़ो, एंड फाइट ऑन, लड़ते रहो।
They obeyed his orders, और उन्होंने उनके ऑर्डर्स को माना, फॉलो किया, आज्ञा का पालन किया। एंड फॉट ब्रेवली, बहादुरी से लड़े। Some more tanks of the enemy were destroyed, कुछ और टैंक भी दुश्मनों के डिस्ट्रॉयड, नष्ट किए गए। The Pakistani soldiers were afraid, Pakistani soldiers afraid, डर गए, एंड फ्लेड, वहां से भाग गए। This brave soldier of the Indian army died, यह बहादुर सिपाही भारतीय सेना का डाइड, मर गया, फॉर हिज कंट्री, अपने देश के लिए। ही वॉज अवॉर्डेड, उन्हें सम्मान दिया गया, पुरस्कार दिया गया परमवीर चक्र का। पॉस्थुमसली, पॉस्थुमसली उनके मरने के उपरांत, क्योंकि उनकी मृत्यु तो वहीं युद्ध में हो चुकी थी, लेकिन उनके परिवार को उनके लिए सम्मानित किया गया। पॉस्थुमसली कहा जाता है कि जब किसी की मृत्यु के बाद उसको सम्मान दिया जा रहा है। He will always be revered, उन्हें हमेशा ही सम्मान दिया जाएगा, एंड रिमेम्बर्ड, याद रखा जाएगा, by the people of our country, हमारे देश के लोगों के द्वारा, as the bravest hero of 1965, 1965 के युद्ध के सबसे बहादुर हीरो के रूप में, अगेंस्ट पाकिस्तान, पाकिस्तान के खिलाफ जो युद्ध हुआ उस युद्ध में उन्हें सबसे बहादुर हीरो कहा जाएगा। His village has been named Hamid Dham after his name, और उनके गांव का नाम उनके बाद उनके नाम के ऊपर हामिद धाम रखा गया है।
मुझे उम्मीद है कि आप इस लेसन को बहुत अच्छे से समझे होंगे। नेक्स्ट वीडियो इसके वर्ड मीनिंग, क्वेश्चन आंसर और एक्सरसाइज को समझने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को प्लीज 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 लाइक जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.